Hello and welcome to Unique Creators. So Vision IAS की जो Environment की pt 365 हम कंप्लीट कर रहे थे उसका ये सिक्स पार्ट होगा। सो लेट्स सी कि कौन से टॉपिक हम यहाँ पे कवर करने वाले हैं। लास्ट टाइम हमने कवर कर लिया था कहाँ तक, wild life protection act complete किया था एंड टाइगर कंजर्वेशन से अब हमें कंप्लीट करना है। लेट्स सी कि कितने टॉपिक होते हैं। ओके, सो अगर आपको कोई डाउट्स वगैरह पूछने हैं आप मेरे Telegram चैनल पे ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पे मैं अलाउ कर दूंगा, आप पूछ सकते हो एंड इंस्टाग्राम पे भी मुझे फॉलो कर सकते हो। Okay, so let's start. So आज का फर्स्ट टॉपिक है टाइगर कंजर्वेशन इन इंडिया के अंडर प्रोजेक्ट टाइगर। न्यूज़ में क्यों था? क्योंकि इसने पीएम ने इनॉग्रेट किया programme commemoration of 50 years of project tiger. Project tiger के 50 साल हो गए थे, इन मैसूरू कर्नाटका में इनॉग्रेट किया था प्रोग्राम। और न्यूज़ में क्या था, जो इंटरनेशनल बिग कैट्स अलायंस है वो लॉन्च हुआ by India during the event. Then IBCA international big cat alliance जो है वो फर्स्ट प्रपोज किया था इंडिया ने at an international group against poaching and illegal wild life trade जो होता है इन 2019। एम क्या है इसका? कंजर्वेशन करना 7 बिग कैट्स का। ये सारी 7 बिग कैट्स जो है आपको याद रखनी है, tiger, lion, leopard, snow leopard, cheetah, jaguar and puma. Okay, ये प्रोवाइड करेगा अश्योर्ड सपोर्ट 5 इयर्स के लिए with guaranteed funding of over rupees 800 crore. ये याद रखना जरूरी नहीं है। अबाउट प्रोजेक्ट टाइगर, ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, लॉन्च हुई थी 1973 में, very important. Initially 9 tiger reserves में ही लॉन्च हुई थी in different states of India. Provide करता है ये central assistance to tiger range states for in situ conservation. Okay, ex situ मत कर देना कभी भी, in situ conservation of tigers. Ministry of environment forest and climate change के अंडर आता है। ऑब्जेक्टिव क्या है? इंश्योर करेगा मेंटेनेंस को वायबल पॉपुलेशन ऑफ टाइगर्स जो भी है इंडिया में। इंप्लीमेंटिंग एजेंसी एनटीसीए है, national tiger conservation authority, very important, पढ़ेंगे इसके बारे में। ओवरआर्चिंग सुपरवाइजरी, जो सुपरवाइजरी एंड कोऑर्डिनेशन रोल है एंड अप्रूव करेगा एनटीसीए टाइगर कंजर्वेशन प्लान को, जो कि प्रिपेयर किया जाएगा by state governments. Funding pattern की बात करें तो सेंट्रल प्रोवाइड करेगा, सेंट्रल गवर्नमेंट प्रोवाइड करेगी फाइनेंशियल असिस्टेंस स्टेट्स को। 60% अगर वो एक्सपेंडिचर जो है नॉन रिकरिंग आइटम्स पे है एंड 50% अगर रिकरिंग आइटम्स पे है। Okay, then north eastern and Himalayan states में 90% देगा दोनों ही केसेस में। सेंटर ने मर्ज कर दिया है project tiger and project elephant. एक नया डिवीजन आया है project tiger and elephant division P T and E, जो कि क्रिएट किया है एम ओ ई एफ सी सी ने। स्टाफ एंड डिविजनल हेड जो होंगे प्रोजेक्ट एलिफेंट को वो रिपोर्ट करेंगे एडिशनल डायरेक्टर जनरल जो है फॉरेस्ट का ए डी जी एफ को प्रोजेक्ट टाइगर के। Okay, who has now been designated as A D G F P T and E. Okay, ये डेजिग्नेशन मिल गई है। A D G F means additional directorate general of forest for project tiger and elephant division. Okay, then activities undertaken under project tiger, कौन सी एक्टिविटीज ली गई? इस्टेब्लिशमेंट हुआ एंड डेवलपमेंट हुआ न्यू टाइगर रिजर्व्स का, 55 इन टोटल। एनविस वेबसाइट पे आपको सारे टाइगर रिजर्व्स मिल जाएंगे। अगर आप कमेंट करते हो तो मैं कवर करूंगा बहुत अच्छी तरीके से, जो कि आपको याद रखने चाहिए। नेशनल पार्क्स हैं, टाइगर रिजर्व्स हैं, बायोस्फीयर रिजर्व्स हैं, याद होने ही चाहिए। ओके, So let's go ahead. Core buffer strategy है यहाँ पे टाइगर रिजर्व्स के लिए। Core areas are kept free of all human activities. Core areas में कोई ह्यूमन एक्टिविटी नहीं होनी चाहिए। एंड को एग्जिस्टेंस एजेंडा अडॉप्ट किया जाएगा in buffer and fringe areas with landscape approach. Okay, core areas आप कमेंट कर सकते हो कि क्या होता है। ओके, एनटीसीए बैन किया न्यू कंस्ट्रक्शन अगर कोई टाइगर रिजर्व के कोर एरिया में कर रहा है तो वो बैंड हो गया। ओके, असेसमेंट कैसे होगा? एम स्ट्राइप्स का यूज़ करके। एम स्ट्राइप्स तो आप जानते ही होंगे, न्यूज़ में रहता है हमेशा। इंडिपेंडेंट मॉनिटरिंग होगी या फिर इवेल्युएशन होगा टाइगर रिजर्व का by developing management effectiveness evaluation framework, that is M E E framework. Special tiger protection force S T P F होंगे जो कि डिप्लॉय किए जाएंगे in several tiger reserves for focused anti poaching operations. Then e bird project use करेगा यूएवी को, unmanned aerial vehicles means drones को specially for surveillance and monitoring. Then यहाँ पे अबाउट इंडियन टाइगर और रॉयल बंगाल टाइगर दिया हुआ है, वेरी इंपॉर्टेंट। पैंथेरा टिग्रिस इसका साइंटिफिक नेम है, भूलना मत कभी। Declared as a national animal है ये इंडिया का। हैबिटेट की बात करें तो लार्जेस्ट पॉपुलेशन इंडिया में है, smaller groups Bangladesh, Nepal, Bhutan, China and Myanmar में भी है। डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें टाइगर पॉपुलेशन की तो हैबिटेट्स इसके रेंज करते हैं from high mountains, mangrove swamps में भी पाए जाते हैं, टॉल ग्रासलैंड्स में भी, to dry and moist deciduous forest as well as evergreen and shola forest system में। ओके, देन सिग्निफिकेंस अगर देखें टाइगर कंजर्वेशन का तो इकोलॉजिकल सिग्निफिकेंस में अम्ब्रेला स्पीसीज है, इसको अगर प्रोटेक्ट किया तो बाकी भी प्रोटेक्ट हो जाएंगे साथ में। की स्टोन स्पीसीज है, अगर ये डिस्ट्रॉय हो गया तो सारे का सारा इकोसिस्टम ही डिस्ट्रॉय हो जाएगा, लाइक दैट। ओके, इकोनॉमिक में eco tourism and related industries में भी इसका सिग्निफिकेंस है, कल्चरल एंड स्पिरिचुअल सिग्निफिकेंस भी है। कैरेक्टरिस्टिक की बात करते हैं, एक सॉलिटरी एंड टेरिटोरियल एनिमल है एंड एडल्ट मेल टेरिटरी जो होती है वो इसके अंडर कई, अ, टू टू सेवन फीमेल्स की कैट-, अ, जो वो टेरिटरी आ जाती है। ओके, स्ट्राइप्स जो इन पे होती है ना, ये जो आप देखते हो स्ट्राइप्स, ये वैसे ही होती है जैसे हमारे ह्यूमन फिंगरप्रिंट्स यूनिक होते हैं। Okay, then other conservation measures की बात करें तो टी इंटू टू है, देन, uh, सेंट पीटर्सबर्ग डिक्लेरेशन है, एक्सेट्रा। यहाँ पे कुछ टाइगर प्रोटेक्शन स्टेटस दिए हुए हैं, वेरी इंपॉर्टेंट। साइट्स की अपेंडिक्स 1 में आता है, सो डब्ल्यू पी ए जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के शेड्यूल 1 में भी आ जाएगा, 4 में भी आ जाएगा। 4 में इसलिए क्योंकि साइट्स में है एंड 1 में क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इसे प्रोटेक्शन मिलती है। आई यू सी एन के स्टेटस में इंडेंजर्ड है, E N means endangered. Okay, so let's go to our next topic, that is national tiger conservation authority N T C A. ये न्यूज़ में क्यों था? क्योंकि नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी जो है एन टी सी ए, उसने रिलीज़ किया एक रिपोर्ट, दो रिपोर्ट्स हैं टोटली यहाँ पे, status of tigers co predators and prey in India 2022 report, ये फर्स्ट है, एंड सेकेंड है M E E of tiger reserves.
इसका हम फुल फॉर्म देखेंगे। M E E of tiger reserves in India fifth cycle, ये final report. Okay, so N T C A के बारे में जानते हैं। ये दो रिपोर्ट हम अच्छे से पढ़ेंगे, नीचे दी हुई है। एन टी सी ए ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, याद रखो, कॉन्स्टिट्यूट होती है under wild life protection act of 1972 और 2006 में ये फॉर्म हुई थी, कॉन्स्टिट्यूट हुई। जेनेसिस क्या है? 2005 में लॉन्च किया गया था following the recommendations of the tiger task force. Composition की बात करें तो मिनिस्टर इन चार्ज जो होता है ministry of environment and forest का वो चेयरपर्सन है। मिनिस्टर ऑफ स्टेट जो है ministry of environment and forest का वो वाइस चेयरपर्सन है। ये M O E F C C E, okay, short में लिख दिया है। थ्री मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट इसके अंडर होंगे। सेक्रेटरी मिनिस्टर जो होगा वो ministry of environment forest and other members भी यहाँ पे होंगे। Ministry of environment forest and climate change के अंडर आता है। ऑब्जेक्टिव क्या है? प्रोवाइड करता है statutory authority to project tiger. Okay, एक स्टैट्यूटरी अथॉरिटी दी, बहुत बड़ी बात है। ओके, फोस्टर करता है अकाउंटेबिलिटी सेंटर स्टेट के मैनेजमेंट की ऑफ टाइगर रिजर्व्स, जो टाइगर रिजर्व्स को मेंटेन करें, अकाउंटेबल रहे उसके लिए। प्रोवाइड करता है एक ओवरसाइट बाय पार्लियामेंट, ठीक है। Addressing livelihood interest of local people, address करता है जो लाइवलीहुड इंटरेस्ट है लोकल पीपल के, उन लोकल पीपल के जो रह रहे हैं उन एरियाज में टाइगर रिजर्व्स के पास। ओके, अदर की इन्फॉर्मेशन में देखें तो इसके पास एक गिनीज बुक रिकॉर्ड का largest camera trap wild life survey जो हुआ है उसका एक गिनीज बुक रिकॉर्ड है। Okay, then reports release by NTCA जो हमने अभी देखी थी reports, status of tigers, co-predators and prey in India 2022 report. Okay, so population की बात करते हैं डिटेल्स में। इंडिया जो है हार्बर करता है 75% वर्ल्ड के टाइगर की पॉपुलेशन की, wild tiger population. Okay, central India and Shivaliks and Gangetic plains जो है ये विटनेस करते हैं नोटेबल इंक्रीज टाइगर पॉपुलेशन में। टेक्निक्स क्या यूज़ की इंडिया वालों ने? M stripes, monitoring system for tigers, intensive protection and ecological status. ये क्या करता है? ये यूज़ करता है जीपीएस को, global positioning system and remote sensing को, इन्हें देखने में ये कितने लोग हैं, कितने टाइगर्स हैं। Okay, camera trap based mark capture, mark recapture, ये क्या करता है? ये कैमरा ट्रैप सर्वे करता है for the abundance and density of estimation of tigers. Different different locations पे कैमरे लगा देते हैं एंड कैप्चर करते हैं, क्योंकि इनकी स्ट्राइप्स अलग होती हैं तो उसे देखते हैं कि हाँ शायद इतने हो सकते हैं, एस्टिमेट करते हैं। ओके, इतने ज़्यादा कैमरा लगाते हैं कि सभी डिफरेंट डिफरेंट कैप्चर हो ही जाते हैं। In areas where camera trapping was not possible, जहाँ कैमरा ट्रैपिंग नहीं पॉसिबल है, मॉलिकुलर टूल्स यूज़ किए गए, जैसे कि डीएनए एक्सट्रैक्ट कर लिया कैट्स से और वहाँ से एस्टिमेट कर लिया। Status of tigers, co-predators and prey in India 2022 report देखें अगर, तो अपर लिमिट जो है टाइगर पॉपुलेशन की अब वो हो गई है 3925 एंड जो एवरेज नंबर था वो 3682 निकल के आया। कौन से स्टेट्स हैं जिनके पास हाईएस्ट टाइगर नंबर्स हैं? मध्य प्रदेश के पास सबसे ज़्यादा है, 2018 में 526 थे, अब 785 हो गए 2022 में। कर्नाटका के पास पहले 524 थे 2018 में, अब 563 तक पहुंच गया 2022 में। उत्तराखंड 442 थे, अब 560 हैं। महाराष्ट्र में 312 से 444 पहुंच गए हैं। तमिलनाडु 264 से 306 पहुंच गए। Then reserves with highest tiger population, कौन से टाइगर रिजर्व में सबसे ज़्यादा टाइगर को पॉपुलेशन है?
जिम कॉर्बेट टॉप पे आता है उत्तराखंड का, 231 से 260 पहुंच चुके हैं। बंदीपुर कर्नाटका में है, नागरहोल भी कर्नाटका में है। 126 से 150 बंदीपुर, बंदीपुर में पहुंचे हैं, एंड 127 से 141। नंबर्स याद नहीं रखने हैं, बस याद रखो, ये बता रहा हूँ क्योंकि इसका एक रीज़न है। ओके, बांधवगढ़ एमपी में पड़ता है ये, ये टाइगर रिजर्व तो अच्छे से याद होना चाहिए, नेशनल पार्क। ओके, सारे के सारे। दुधवा यूपी का है, 82 पहले थे, अब 135 हो चुके। ऐसे रिजर्व जहाँ पे कोई टाइगर नहीं होने चाहिए थे बट है नहीं। ओके, ऐसा नहीं कि बहुत सारे वैसे तो टाइगर रिजर्व हैं जहाँ पे कोई टाइगर नहीं होगा, बट यहाँ पे होने चाहिए थे बट है नहीं, जैसे कि डंपा हो गया। ओके, टाइगर रिजर्व बहुत सारे नहीं, ऐसे बहुत सारी जगह हैं जहाँ पे नहीं पाए जाते टाइगर्स। ठीक है, यहाँ पे टाइगर्स यहाँ पे पाने जाए पाए जाने चाहिए बट नहीं है। डंपा मिजोरम का, कमलांग अरुणाचल प्रदेश, कवाल तेलंगाना, सतकोशिया उड़ीसा, सह्याद्री महाराष्ट्र। ओके, देन यहाँ पे बिग कैट नंबर्स जो है कंट्री में 2967 थे 2018 में, 2022 में 3682 हो गया एवरेज, अभी हमने देखा। Okay, states with lower lowest tiger numbers कहाँ पे सबसे कम है? नागालैंड में है ही नहीं। ओके, मिजोरम में कोई नहीं है अब टाइगर। झारखंड में पहले 3 थे 2018 में, अब 1 बचे हैं। ऐसा भी है कि डिक्रीज भी हुए हैं नंबर्स कहीं कहीं पे। ओके, तो सब जगह पे इंक्रीज हुआ ऐसा बोल दिया तो गलत हो जाएगा। गोवा में 3 से 5 हो गए और अरुणाचल में 29 थे, 9 हो गए, कम पड़ गए। ओके, सो ये इंपॉर्टेंट है कि अरुणाचल एंड झारखंड में कम पड़े हैं टाइगर के नंबर। देन यहाँ पे दूसरी report MEE of tiger reserves in India, fifth cycle final report. MEE का फुल फॉर्म क्या है? मैनेजमेंट इफेक्टिवनेस इवैल्यूएशन। ओके, इसके बारे में बात करते हैं। ये यूज़ किया गया, use from 2006 to reserve to assess tiger reserve को असेस करने के लिए यूज़ किया गया। ओके, जॉइंटली कंडक्ट किया जाता है by NTCA that is National Tiger Conservation Authority and Wildlife Institute of India that is WII। Framework जो है वो दिया गया है by IUCN that is International Union for Conservation of Nature and Natural Resources World Commission on Protected Areas. Infographic में देखते हैं। ओके, यहाँ पे मैनेजमेंट इफेक्टिवनेस इवैल्यूएशन दिया गया है। डिजाइन एंड प्लानिंग देखते हैं। कंटेक्स्ट क्या है इसमें, देखते हैं कि स्टेटस एंड थ्रेट्स कहाँ पे है अभी, स्टेटस एंड थ्रेट्स में। ओके, प्लान करते हैं कि हमें कहाँ जाना है और कैसे जाना है प्लानिंग में। ओके, देन इनपुट्स की बात करें तो व्हाट डू वी नीड, हमें क्या चाहिए। प्रोसेस में देखते हैं how do we go about the management, कैसे जाएंगे मैनेजमेंट पे। देन डिलीवरी में देखते हैं आउटकम्स, क्या हमें अचीव करना है। एंड आउटपुट्स में क्या देखते हैं, what did we do and what products और सर्विसेज प्रोड्यूस्ड, क्या करना है एंड सो ऑन, यही सब देखना है। ये सब इतना इंपॉर्टेंट नहीं। ओके, देन यहाँ पे फाइंडिंग्स हैं फिफ्थ साइकिल ऑफ MEE की। 51 टाइगर रिजर्व्स को इवेलुएट किया गया। पेरियार टाइगर रिजर्व जो केरला का है वो रैंक किया गया कि बेस्ट मेंटेन टाइगर रिजर्व है। ओवरऑल मीन MEE स्कोर की बात करें तो 78% था, इंक्रीज हुआ है, जो कि कोई भी कंट्री का टाइगर रिजर्व पुअर की तरह पुअर नहीं बताया गया। एंड हेडलाइन इंडिकेटर जो है carbon capture and climate change, okay, इसने रिसीव किया lowest score in the current cycle. क्यों? क्योंकि इस मैंडेट का एब्सेंस है टाइगर कंजर्वेशन प्लान्स में। So let's go to our next topic that is other related news जो है टाइगर कंजर्वेशन को लेके, other news related to tiger conservation.
फर्स्ट न्यूज़ है यहाँ पे Dholpur Karauli tiger reserve. Okay, ये क्या हुआ है, एनटीसीए ने अप्रूवल जो है इसका फाइनल कर दिया है डीकेटीआर का कि ये भी एक अब टाइगर रिजर्व हो गया। Okay, other recently approve tiger reserve कौन से हैं? वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व मध्य प्रदेश का, उसे भी अप्रूवल अकॉर्ड हुआ है। ओके, देन टाइगर रिजर्व जो है नोटिफाइड किए जाते हैं by state government on the advice of NTCA under section 38(5 of the wild life protection act of 1972। Very important, ये याद रखो line. Okay, in a related development ministry of environment forest and climate change ने क्लियर किया एनटीसीए का जो इन प्रिंसिपल अप्रूवल था कि डिक्लेयर कर दो कुंभलगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को भी टाइगर रिजर्व की तरह, वो भी कंप्लीट कर दिया गया। ओके, डीकेटीआर की बात करते हैं, means Dholpur Karauli tiger reserve. Geographical location and other important features. ये एक्सटेंड करता है between Dholpur and Karauli district of eastern Rajasthan bordering Madhya Pradesh. Okay, fifth tiger reserve है राजस्थान का। अदर फोर कौन से हैं? Ranthambore, Sariska, Mukundra hills and Ramgarh Vishdhari. Rivers की बात करें तो चंबल रिवर फ्लो करती है through its vicinity. Then forest की बात करें तो यहाँ पे ट्रॉपिकल ड्राई डेसिडुअस फॉरेस्ट हैं। फौना एंड फ्लोरा में बात करें तो sambhar, chital, blue bull, wild boar, sloth bear, hyena and leopard etcetera यहाँ पे हैं। ये है लोकेशन, मध्य प्रदेश के पास पड़ता है इधर ईस्टर्न साइड में Dholpur Karauli, Karauli tiger reserve. Then यहाँ पे टाइगर ट्रांसलोकेशन प्रोजेक्ट है। ये इंडिया का first inter state, okay, states के बीच में जो चेंजेस हुए थे, कंट्री के बीच में नहीं, okay, inter state tiger translocation project जो था वो फेल हो गया। क्यों? क्योंकि टाइगर रिलोकेशन प्रोजेक्ट जो था इनिशिएट हुआ 2018 में by NTCA, national tiger conservation authority, जहाँ पे टू बिग कैट्स जो थी उन्हें ट्रांसलोकेट किया गया। एक का नेम था महावीर जो मेल था from Kanha tiger reserve and दूसरी सुंदरी थी, फीमेल थी, from Bandhavgarh from Madhya Pradesh. Were relocate to relocated to Satkosia tiger reserve जो कि उड़ीसा में है। फेलियर क्यों हुआ? क्योंकि पुअर प्रे ऑगमेंटेशन था, ज़्यादा शिकार में वृद्धि नहीं हो रही थी, like lack of capacity building of staff, capacity build नहीं कर पा रही थी स्टाफ, एनहांसमेंट नहीं हो रहा था प्रोटेक्शन का, वो भी अचीव नहीं कर पाए, फंड भी अच्छे से प्रोवाइड नहीं कर पाए और जो किया वो डाइवर्ट हो गए। ओके, टाइगर ह्यूमन कॉन्फ्लिक्ट हो गई। देन यहाँ पे एक और चीज़ है, आईयूसीएन का integrated tiger habitat conservation programme या फिर जिसे हम टाइगर प्रोग्राम बोलते हैं। यहाँ पे आईटीएचसीपी जो है integrated tiger habitat conservation programme, इसने लॉन्च किया एक call for concept notes for phase 4 of programme. इसमें क्या हुआ, इंपॉर्टेंट न्यूज़ इतनी नहीं है। फेज़ 4 एक्सपैंड करेगा इसका फोकस, जिसमें पैंथरिन स्पीसीज को इंक्लूड करेंगे in particular leopards and clouded leopards को। ओके, 2014 में लॉन्च हुआ था। इस ये एक, it is a strategic funding mechanism, ये एक स्ट्रैटेजिक फंडिंग मैकेनिज्म है, सपोर्ट किया जाता है बाई German Federal Ministry of, uh, for Economic Cooperation and Development BMZ के द्वारा कंट्रीब्यूट करता है ग्लोबल टाइगर रिकवरी प्रोग्राम में। यहाँ पे ग्लोबल टाइगर रिकवरी प्रोग्राम की बात की गई है। ओवरऑल इंक्रीज जो है 60% इन टाइगर पॉपुलेशन हाईलाइट हुआ है by a report submitted under GTRP 2.0। GTRP एक एफर्ट है 13 कंट्रीज का कि वो टाइगर की नंबर को डबल कर देंगे in the wild by 2022। Evolve under the globe, ये इवॉल्व हुआ है अंडर ग्लोबल टाइगर इनिशिएटिव 2010 में वाया सेंट पीटर्स डिक्लेरेशन जो हमने देखी थी, ये भी टाइगर से रिलेटेड है। ओके, इन 2022 GTRP 2.0 जो है लॉन्च हुआ 2034 तक के लिए। So let's go to our next topic that is project cheetah. काफ़ी न्यूज़ में था। न्यूज़ में क्यों था ये? बिकॉज NTCA ने फॉर्म किया है CPSC को। Okay, cheetah project steering committee to keep watch on cheetah project. इसके बारे में बात करते हैं CPSC के बारे में। ये एक eleven, 11 मेंबर CPSC है जिसमें कंप्राइज करते हैं national and international experts constituted हैं टू ओवरसी की इम्प्लीमेंटेशन क्या है चीता प्रोजेक्ट का, एंड ये 2 साल के लिए रहेगा। ओके, कमिटी जो हुई है ये, अ, ये है committee is formed in the wake of recent death. क्यों हुई फॉर्म? क्योंकि रिसेंट डेथ जो हुई थी कब्स की, जो बॉर्न हुए थे ट्रांसलोकेटेड नामीबियन चीता को, उस वजह से हुई at the Kuno national park in Madhya Pradesh. की फीचर्स क्या है प्रोजेक्ट चीता, चीता के? एटलीस्ट 50 चीत-, अ, चीता जो है मोस्टली फ्रॉम सदर्न अफ्रीका वो इंट्रोड्यूस किए जाएंगे वेरियस नेशनल पार्क्स में over next 5 years. Okay, so implementation agency कौन सी है? NTCA है, यहाँ पे ध्यान रखो, और कोई नहीं, NTCA है। फंडिंग कौन करता है प्रोजेक्ट की? एक तो प्रोजेक्ट टाइगर से फंडिंग होती है और दूसरी कैंपा से, that is compensatory afforestation fund management and planning authority. Then aim क्या है? इंट्रोड्यूस करना अफ्रीकन चीता इंडिया में। चीता डिक्लेयर्ड कर दिए गए थे एक्सटेंड, मतलब गायब हो गए 1952 में, कोई नहीं बचा। बिकमिंग ओनली लार्ज, एकमात्र लार्ज वाइल्ड मैमेलियन स्पीसीज थी जो एक्सटेंड हुई इंडिया के इंडिपेंडेंस के बाद इंडिया में। ओके, प्रोग्रेस क्या हुई है? आउट ऑफ 6 क्राइटेरिया जो थे शॉर्ट टर्म सक्सेस के को असेस करने के लिए, देखने के लिए, प्रोजेक्ट ने अब तक 4 क्राइटेरिया फुलफिल कर दिए हैं। ओके, 50% सर्वाइवल हो गया इंट्रोड्यूस्ड चीतास का, इस्टेब्लिशमेंट हो गया उनके होम रेंज का, बर्थ भी उन्होंने दे दिया कप्स को, देन रेवेन्यू भी मिल गया लोकल कम्युनिटीज़ को। Restorative investments in other selected areas जो था वो भी स्टार्ट हो गया है। Okay, Nauradehi and Gandhi Sagar wildlife sanctuaries में इन MP। सेंट्रल गवर्नमेंट ने अप्रूव किया है setting up a cheetah breeding and conservation centre. Cheetah breeding and conservation centre भी सेंट्रल गवर्नमेंट ने सेटअप किया है इन बन्नी ग्रासलैंड्स। बन्नी ग्रासलैंड्स कहाँ पे पाए जाते हैं ये आप बता सकते हो इंडिया में। ओके, अर्लियर 20 चीता जो थे वो ट्रांसलोकेट किए गए थे नामीबिया से 8 एंड साउथ अफ्रीका से 12। कहाँ पे किए गए थे? Kuno national park in Madhya Pradesh. Okay, currently 19 चीता है इंडिया में after the death of 6 adults and 4 तो नए बॉर्न हुए थे कप्स। ओके, अफ्रीकन चीता के बारे में बात करते हैं। ये प्रोटेक्टेड है under appendix 1 of CITES. Okay, then IUCN appendix 1 of CITES में है तो इंडिया की कौन से शेड्यूल में आएगा, राइट? आप बता सकते हो कमेंट में।
IUCN status, African cheetah जो है वो वल्नरेबल है and Asiatic cheetah critically endangered है, कुछ ही हैं जो ईरान में पाए जाते हैं। ओके, ये दोनों ही फ्लैगशिप स्पीसीज हैं, वो स्पीसीज जो एक एम्बेसडर आइकन या सिंबल की तरह यूज़ करते हैं। ओके, एक हैबिटेट को डिफाइन करने के लिए। ओके, देन कैरेक्टरिस्टिक की बात करते हैं, ये एक अम्ब्रेला स्पीसीज भी है। ओके, देन कैरेक्टरिस्टिक, वर्ल्ड का फास्टेस्ट लैंड मैमल है, सिर्फ ये दिन में हंट करते हैं, दैट इज डायर्नल है। अनलाइक अदर बिग कैट्स ये रोर नहीं करते like lions, tigers etcetera. Okay, then gestation period क्या है इनका, 93 डेज का है, वो जब वूम में रहता है बेबी, राइट, वो है gestation period. Then three main social groups इनके होते हैं, जैसे कि फीमेल उनके कप्स के साथ, मेल कोएलिशंस होते हैं एंड सॉलिटरी मेल्स भी होते हैं। फीमेल लीड करती है नोमैडिक लाइफ। ओके, एक नोमैडिक लाइफ जीती है फीमेल और काफ़ी इसका बड़ा होम रेंज होता है, होम रेंज होती है काफ़ी लार्ज होती है। ओके, एंड हमेशा खाने के लिए ढूंढती रहती है। मेल्स जो होते हैं थोड़े थकाऊ टाइप के होते हैं। ओके, वो सेडेंट्री होते हैं, ज़्यादा चल दौड़ते भागते नहीं, एंड इंस्टेड एक स्मॉलर टेरिटरी में ही रहते हैं हमेशा। ये अमंग लार्ज कार्निवोर्स अगर देखा जाए, कॉन्फ्लिक्ट जो होते हैं वो लोवेस्ट है in case of cheetah. Okay, human interest are lowest for cheetahs. So यहाँ पे कुछ और एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है। पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन देखें तो अफ्रीकन चीता है, ये एशियाटिक चीता है। आईयूसीएन स्टेटस, अफ्रीकन चीता भी हमने देखा वल्नरेबल था एंड क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, कुछ ही ईरान में पाए जाते हैं। ओके, देन डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें, ये कुछ ईरान में पाए जाते हैं एशियाटिक एंड अफ्रीकन चीता अफ्रीका में north west Africa, east Africa, southern Africa यहाँ पे पाए जाते हैं। फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक देखें तो ये साइज में अफ्रीकन चीता बड़े होते हैं compare to Asiatic cheetah, slightly bigger build होती है, स्टर्डी लेग्स होते हैं एंड नेक होता है इनका। ओके, देन स्लाइटली स्मॉलर होते हैं एशियाटिक चीता एंड पतले होते हैं अफ्रीकन चीता से, स्लेंडर मीन्स पतले। ओके, नेक जो होता है वो उनका छोटा होता है, स्मॉल होता है एंड वो भी पतला होता है एंड लेग्स भी उनके पतले पतले होते हैं एशियाटिक चीता जो होते हैं। ओके, देन फूड इंटेक की बात करें तो डाइवर्स डाइट होती है अफ्रीकन चीता की and limited resource specially medium size prey like chinkara, gazelle, ये एशियाटिक चीता की, क्योंकि लिमिटेड ही सोर्स अवेलेबल होती है एशियाटिक चीता को। Let's go to our next topic, that is project elephant. ये न्यूज़ में क्यों था? क्योंकि प्रेसिडेंट ने पार्टिसिपेट किया था गज उत्सव में at Kaziranga national park and tiger reserve K N P T R में इन असम, जिसे मार्क किया उन्होंने थर्टी ईयर्स जो हो गए प्रोजेक्ट एलिफेंट को उसके लिए। Okay, then Kaziranga national park, geographical location and other important features देखते हैं इसके। लोकेटेड है on the eastern Himalayan biodiversity hotspot पे, गोलाघाट एंड नगांव डिस्ट्रिक्ट वहाँ पे पड़ते हैं। ब्रह्मपुत्रा रिवर जो है इसके नॉर्थ में है एंड कार्बी एंगलोंग हिल्स जो है वो साउथ में है काजीरंगा के। ओके, ये एक यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। रिवर्स की बात करें यहाँ पे ब्रह्मपुत्रा, दिफ्लू, मोरा दिफ्लू एंड मोरा धनसिरी आप देख सकते हो। फॉरेस्ट यहाँ पे tropical moist broad leaf forest है। ओके, इनकी चौड़ी पत्तियाँ होती हैं। फौना एंड फ्लोरा की बात करें तो great Indian rhinoceros, tiger, leopard, elephant मिल जाएंगे आपको। एंड पेड़ पौधों में कौन से, कुंभी है, Indian gooseberry, cotton tree, elephant apple etcetera. Largest जो एलिफेंट रिजर्व है वो मैसूर एलिफेंट रिजर्व है इन कर्नाटका। देन यहाँ पे काजीरंगा नेशनल पार्क की लोकेशन दी हुई है। ओके, देन यहाँ पे river sorry about project elephant, ये लॉन्च किया गया था ministry of environment forest and climate change के द्वारा 1992 में। ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। सपोर्ट एंड कवरेज की बात करें तो जो फाइनेंशियल एंड टेक्निकल सपोर्ट है वो प्रोवाइड किया जाता है एलिफेंट बियरिंग स्टेट्स को कंट्री में। प्रेजेंटली एलिफेंट प्रोजेक्ट जो है वो इम्प्लीमेंट होता है 22 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज में। स्टीयरिंग कमेटी ये इंक्लूड करती है रिप्रेजेंटेटिव जो होते हैं गवर्नमेंट के या फिर non government wild life experts के एंड साइंटिस्ट को। एलिफेंट रिजर्व्स की बात करें इंडिया में तो ये डिक्लेयर किया गया है as an administrative category by the government to demarcate large landscape जो भी होते हैं होल्ड करते हैं एलिफेंट को एंड उनके मूवमेंट्स को। 33 एलिफेंट रिजर्व्स हैं टोटल जो कि कवर करते हैं nearly 80,000 square kilometre. Highest numbers of elephant reserves जो हैं वो तमिलनाडु एंड असम में फाइव फाइव पाए जाते हैं, फॉलोड बाई केरला में 4 एंड उड़ीसा में आप 3 एलिफेंट रिजर्व्स देख सकते हो। Elephant corridors of India, elephant corridors क्या होते हैं आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। इंटरेस्ट लेना अच्छा लगेगा, नहीं लोगे बुरा लगेगा। वेस्ट बंगाल के पास highest number of elephant corridors हैं एंड 6 ट्रांसनेशनल कॉरिडोर्स हैं between India and Nepal. So आगे पढ़ते हैं अबाउट इंडियन एलिफेंट। इसका साइंटिफिक नेम क्या है इंडियन एलिफेंट का? एलिफेस मैक्सिमस इंडिसस, याद रखना वेरी इंपॉर्टेंट। ओके, इंडिकस लिखा है ये। कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो हाईली इंटेलिजेंट एनिमल होता है ये। कैरेक्टराइज किया जाता है बाई स्ट्रॉन्ग फैमिली बॉन्ड्स होते हैं इनके एंड काफ़ी अच्छा इनका कम्युनिकेशन भी होता है। बिहेवियर कॉम्प्लेक्स होते हैं इनके, इंक्लूडिंग एबिलिटी जो ये फील करते हैं ग्रीफ एंड कंपैशन। ये हर्ड फॉर्म करते हैं, झुंड में रहते हैं of related females led by oldest female जो होती है वो इनकी हेड होती है। ओके, द मैट्रियार्की फॉलो करते हैं ये। लॉन्गेस्ट जेस्टेशन पीरियड होता है बच्चे को पेट फोटस में रखने का, आ, क्या बोलते हैं वोम में रखने का, 18 to 22 months. Okay, adult male Asian elephant जो होते हैं वो लेस सोशल होते हैं फीमेल्स के मुकाबले। ओके, ये मस्त में इंटर करते हैं। ये एक मेट सर्चिंग स्ट्रैटेजी होती है ओल्ड मेल्स के लिए एनुअली। ओके, जो कि 30 ईयर्स से ज़्यादा के होते हैं। कुमकी एलिफेंट ये एक टर्म है जो यूज़ किया जाता है इंडिया में फॉर कैप्टिव एशियन एलिफेंट्स, जिन्हें ट्रेन करते हैं यूज़ करने के लिए वो ऑपरेशंस में जहाँ पे ट्रैप करना होता है वाइल्ड एलिफेंट्स को। ओके, देन हैबिटेट की बात करते हैं, काफ़ी ज़्यादा पाए जाते हैं ये इंडिया में। Central and southern western Ghats में आपको मिल जाएंगे, नॉर्थ ईस्ट इंडिया में मिल जाएंगे, ईस्टर्न इंडिया में मिल जाएंगे आपको, नॉर्थ नदर्न इंडिया में भी मिल जाएंगे and in some parts of southern peninsular India also. Okay, then India is home to 60% से ज़्यादा वाइल्ड एशियन एलिफेंट्स हैं इंडिया में। 29,964 एलिफेंट्स हैं, एलिफेंट सेंसस बताता है 2017 का। हाईएस्ट नंबर ऑफ एलिफेंट्स जो है वो कर्नाटका में है, followed by Assam and Kerala.
थ्रेट्स इनको क्या है? एक तो human animal human elephant conflict, वो बम वगैरह रख देते थे, आपने सुना होगा केरला में, बचाने के लिए क्रॉप्स को, उस चक्कर में डेथ हो जाती थी। ये एक ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट टाइप है। हैबिटेट लॉस है, फ्रेगमेंटेशन है, पोचिंग होती है, मार दिए जाते हैं। लॉस ऑफ जेनेटिक वायबिलिटी है, ये क्यों होती है अब? क्योंकि स्मॉल पॉपुलेशन साइज है कहीं कहीं पे एंड आइसोलेशन में रहते हैं। अदर मेजर्स क्या है प्रोटेक्ट करने के लिए एलिफेंट को? एक ए आई बेस्ड सेंसर सिस्टम है गुजरात, जो कि डिप्लॉय किया जाएगा प्रिवेंट करने के लिए एलिफेंट डेथ्स जो होती हैं रेल एक्सीडेंट्स की वजह से। रेल ट्रेन जानी सामने आ जाते हैं कई बार, क्योंकि इनके कॉरिडोर्स होते हैं, ओके, उनके बीच से भी वहाँ पे पटरी, रेल की पटरी निकली हुई है। सेंसर जो है कैरी किया जाएगा हर पाँच साल पे, तो पता लगता रहेगा कितने हैं, तो कंजर्वेशन मेजर अच्छा करेंगे। Planting of native species of trees in Assam, okay, species जैसे कि आंवला, बेल, गमड़ी, जामुन, भुमूरा, अर्जुन एटसेट्रा, ओके। देन यहाँ पे एलिफेंट प्रोटेक्शन स्टेटस देखते हैं। ये इंडेंजर्ड है, साइट्स में अपेंडिक्स वन में आता है, इसलिए कि इसमें बोलेंगे शेड्यूल फोर में भी डब्ल्यू पी ए किया गया, wild life protection act, and schedule one में क्योंकि हाईली प्रोटेक्टेड है। डिफरेंस देखते हैं एशियन एंड अफ्रीकन एलिफेंट में। इंडिकेटर, ये तो इनका फिजिकल हो गया, फोटो हो गया इनका। इंडेंजर्ड है। देन यहाँ पे क्या है, अफ्रीकन एलिफेंट में सवाना एलिफेंट जो है वो इंडेंजर्ड है, बट जो फॉरेस्ट एलिफेंट है वो क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, okay, C R critically endangered. Size की बात करें तो एशियन एलिफेंट छोटे होते हैं, वे उनका जो वेट होता है वो तीन हज़ार से छः हज़ार किलोग्राम, ये लार्जर होते हैं चार हज़ार से छः हज़ार आठ हज़ार किलोग्राम के। ईयर्स जो होते हैं थोड़े राउंडेड होते हैं ईयर्स एशियन एलिफेंट्स के, बट फैन शेप्ड जो आप रियल में देखते हो फैन शेप्ड वो डॉक्यूमेंट्रीज में वो अफ्रीकन है सारे, ओके, इंडिया में एशियन राउंडेड होते हैं। स्किन की बात करें तो स्मूथ स्किन होती है इंडियंस की, आपने अगर देखा है, छुआ है। Skin is more wrinkled in case of African ones. Forehead की बात करें तो ट्विन डोम्ड होता है, दो डोम आपको मिलेंगे फोरहेड पे अगर इनको देखोगे एशियन एलिफेंट्स को, इनका एक सिंगल डोम ही होता है, ओके। देन टस्क की बात करें तो कुछ मेल एशियन एलिफेंट्स होते हैं जो टस्क ग्रो करते हैं, ओके, उनके पास होती है। मेनली फीमेल्स में तो एबसेंट ही होती है, ओनली रूडिमेंट्री टस्क मिलती हैं, okay. Then both male and female जो होते हैं अफ्रीकन एलिफेंट में वो टस्क ग्रो करते हैं। टस्क क्या होता है? ये है टस्क, ओके। सो इसी के साथ ही ये टॉपिक भी ओवर होता है। Let's go to our next topic, that is state of the rhino 2023 report. News में क्यों था? क्योंकि जो इंटरनेशनल राइनो फाउंडेशन है आईआरएफ, उसने रिलीज किए state of rhino 2023 report, okay. IRF की बात करते हैं, ये फाउंड हुआ था as international black rhino foundation. Black rhino पाए जाते हैं अफ्रीका में, ओके, 1991 में। डेडिकेटेड है सर्वाइवल के लिए सभी फाइव जो लिविंग राइनो स्पीसीज हैं। कौन सी फाइव लिविंग है? वाइट राइनो है जो नियर थ्रेटेंड है, great greater one horn rhinoceros जो इंडिया में मिलता है ये वल्नरेबल है, black rhino critically endangered, Javan rhino critically endangered and Sumatran rhino वो भी क्रिटिकली इंडेंजर्ड है।
की फाइंडिंग्स की बात करें यहाँ पे तो ग्रेटर वन हॉर्न राइनो जो है, इसे इंडियन राइनो भी बोलते हैं, इसकी पॉपुलेशन इंडिया एंड नेपाल में बढ़ रही है। ओके, ब्लैक राइनो पॉपुलेशन जो है वो भी इंक्रीज हो रही है डिस्पाइट जो पोचिंग प्रेशर बना हुआ है। ओके, लोग मार रहे हैं जानबूझ के। Population of white rhino and Sumatran rhino जो है वो कम पड़ रही है। ये तो नियर थ्रेटेंड है, इसका कुछ नहीं, बट कुछ नहीं मतलब कि मारना तो नहीं चाहिए, बट फिर भी अगर ये हट गया सुमात्रन राइनो, अगर ये खत्म हो गया तो मिलेगा नहीं, क्रिटिकली इंडेंजर्ड कुछ ही बचे हैं। ओके, अबाउट राइनो अगर बात करें तो फाइव स्पीसीज है राइनो की जो हमने यहाँ पे बात कर ली। ओके, देन थ्री जो है एशिया में मिलती हैं, सुमात्रन राइनो, जावन राइनो, ये दोनों इंडोनेशिया में, and great one horn rhino India में। इंडिया में नहीं बाकी नेबरिंग कंट्रीज में मिल जाएंगी, बट नाम वैसे रखा है। दो अफ्रीका में मिलते हैं, white rhino and black rhino. Comparatively इनका इन्हें ज़्यादा दिखाई नहीं देता एंड सेंस जो होती है स्मेल की उस पर रिलाई करते हैं ज़्यादातर। राइनो हॉर्न्स जो होते हैं वो केराटिन के बने हुए होते हैं जैसे नेल्स आपके, एंड सेवन सेंटीमीटर तक के ग्रो करते हैं। एशियन राइनो एक्सीलेंट स्विमर्स होते हैं, बहुत अच्छा स्विम करते हैं, रिवर्स को ऐसे ही स्विम कर जाते हैं। इंडियन राइनो की बात करें तो कैरेक्टरिस्टिक्स लार्जेस्ट हैं सभी राइनो स्पीसीज में, यूजुअली अकेले रहते हैं, फीमेल्स जो होते हैं अपने स्मॉल छोटे छोटे बच्चों के साथ रहती है। मेल राइनो जो होते हैं बहुत फाइट करने में बहुत आगे होते हैं। ओके, प्रेफर करते हैं उनके हैबिचुअल एरियाज़ को, कवर करते हैं स्किन को मड से, ओके, जिससे कि थर्मो रेगुलेशन मिलती है एंड ओवर हीटिंग को प्रिवेंट करते हैं। तेज़ी से दौड़ सकते हैं फोर्टी किलोमीटर पर आवर की स्पीड तक से एंड बहुत फुर्तीले होते हैं। थ्रेट्स की बात करें, पोचिंग जो है मेडिकल पर्पज़ के लिए बहुत बड़ी थ्रेट है इनके लिए, habitat loss and low genetic diversity देखने को मिलती है, वो भी थ्रेट है। हैबिटेट की बात करें तो alluvial Terai Duar savanna and grasslands and riverine forest इनका हैबिटेट है। कॉमनली ये नेपाल, भूटान, पाकिस्तान, इंडिया में मिल जाएंगे आपको, with India being home to O home to और ओवर एट्टी फाइव परसेंट जो है वो इंडिया में पॉपुलेशन है इनकी। इंडिया में कहाँ? उत्तर प्रदेश, वेस्ट बंगाल एंड असम। सेवेंटी वन परसेंट जो है ये असम में मिल जाएंगे आपको। Two eight nine five as per twenty twenty two census. Kaziranga national park में सबसे ज़्यादा ये है। ओके, देन कंजर्वेशन मेजर्स की बात करें तो national rhino conservation strategy twenty nineteen conserve करती है इंडियन राइनोसेरस को। न्यू दिल्ली डिक्लेरेशन भी है एशियन राइनोस ट्वेंटी नाइनटीन पे। इंडिया राइनो विजन है ट्वेंटी ट्वेंटी पे, एक ज्वाइंट प्रोग्राम है। Assam forest department, world wild life fund for nature India, W W F India and I R F, that is International Rhino Foundation to increase rhinos population. Indian rhino protection status की बात करें तो ये वल्नरेबल है, अपेंडिक्स वन में आते हैं, ये साइट्स में नहीं है इसलिए अपेंडिक्स डब्ल्यू पी ए के शेड्यूल फोर में नहीं, सिर्फ शेड्यूल वन में आएंगे क्योंकि प्रोटेक्शन स्टेटस हाई है इनका। ओके, देन ये अमंग ट्वेंटी टू स्पीसीज हैं जो कवर किए जाते हैं अंडर स्पीसीज रिकवरी प्रोग्राम। ये एनविस पे आपको मिल जाएगा स्पीसीज रिकवरी प्रोग्राम। बाईस स्पीसीज हैं, सारी की सारी देख लो अच्छे से। लास्ट ईयर भी आई थिंक इस पे क्वेश्चन आया था, ओके, उन्हीं स्पीसीज से आया था, ऐसे डायरेक्ट नहीं पूछ लिया था बट उन्हीं पे आया था, वहाँ पे इन्फॉर्मेशन जो दी थी आप उसे कर सकते थे question. Okay, so next topic पे चलते हैं, that is ban on drugs harmful for vultures.
न्यूज़ में क्यों था? क्योंकि जो ड्रग्स टेक्निकल एडवाइजरी बोर्ड है D T A B D TAB, उसने रिकमेंड किया है बैन दो और ड्रग्स पे जो हार्मफुल हैं वल्चर्स के लिए। काफ़ी इनकी डेथ हो चुकी है, कई कई तो 99% तक डेथ हो चुकी है, ओके, जो कि बहुत बुरी बात है। More about the news, D TAB ने एग्री किया है प्रोहिबिट करने के लिए ड्रग्स को। कीटोप्रोफेन एंड एसिलोफिनेक नाम मस्ट है याद रखने, भूल गए गलत है फिर, for treatment of livestock. D TAB ये एक highest statutory decision making body है on technical matters related to drugs. ये पार्ट है सी डी एस सी ओ का, means central drugs standard control organisation, जो कि ministry of health and family welfare के अंडर आता है। ओके, मिनिस्ट्री भी याद रखो। ड्रग बैन की बात करते हैं, कीटोप्रोफेन, एसिलोफेनेक, डाइक्लोफेनेक, नाइमसुलाइड जो है ये non steroidal anti inflammatory drugs हैं, एनसेड्स जिसे बोलते हैं, यूज्ड जो कि यूज होते हैं वेटरनरी प्रैक्टिस में, that have been proven toxic to vultures and other birds of prey. Okay, other birds को भी, ऐसा नहीं सिर्फ वल्चर्स को, अदर्स को भी। डाइक्लोफेनेक ऑलरेडी बैन है इंडिया में। सम जो एनसेड्स ये ड्रग्स हैं ये फुली मेटाबोलाइज नहीं कर पाते वल्चर्स एंड उसकी वजह से किडनी फेलियर हो जाता है, ओके, और उनकी डेथ हो जाती है। टोटल 9 स्पीसीज हैं वल्चर्स की इंडिया में, आप इमेज में देख सकते हो। ओके, सो देखते हैं। वाइट रम्प्ड वल्चर है जिसे जिप्स बेंगालेनिस, बेंगालेंसिस बोलते हैं, क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। देन स्लेंडर बिल्ड वल्चर है, जिप्स टेन्यूरोस्ट्रिस बोलते हैं इसे, सी आर क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। इंडियन वल्चर जिप्स इंडिकस बोलते हैं, ये भी क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। देन रेड हेडेड वल्चर है जिसे सैर्गो जिप्स कैल्वस बोलते हैं, ये भी क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। देन यहाँ पे ये सारे नियर थ्रेटेंड हैं एंड ये लीस्ट कंसर्न। बियर्डेड वल्चर जो है जिपेटस बारबेटस, ये नियर थ्रेटेंड है। सिनेरियस वल्चर है एजिपियस मोनेकस जिसे बोलते हैं, नियर थ्रेटेंड है। देन हिमालयन ग्रिफन जो है जिप्स हिमालयनेसिस, ये भी नियर थ्रेटेंड है। इजिप्शियन वल्चर जो है वो इंडेंजर्ड है, नियोफ्रॉन परकॉन्पिथरस बोलते हैं इसे। एंड ग्रिफन वल्चर जो है जिप्स फुलवस, ये लीस्ट कंसर्न है। तो आप क्रिटिकली इंडेंजर्ड वाले अच्छे से याद रखो। ओके, मैंने पढ़ के नाम सुना दिया कि एक बार सुन लो। सो, यहाँ पे पॉपुलेशन जो है वाइट बैक्ड वल्चर की, स्लेंडर बिल्ड वल्चर की एंड लॉन्ग बिल्ड वल्चर की, ये डिलाइन हो रही है ड्रास्टिकली, डिलाइन हो चुकी है, ओके, हो नहीं रही है over the past decades. Vulture जो है ये पार्ट है स्पीसीज रिकवरी प्रोग्राम के, जो भी स्पीसीज रिकवरी प्रोग्राम में आते हैं बहुत ही मस्ट है देखने, ओके, क्योंकि सिर्फ 22 स्पीसीज हैं, ये मत सोचो कि बहुत ज़्यादा है, वो बहुत कम है उसमें। ओके ओके, फुंगा फंगा रिकग्निशन एंड कंजर्वेशन हमारा न्यू टॉपिक है।
ये न्यूज़ में क्यों आया? क्योंकि जो fungi foundation through UN biodiversity है उसने अर्ज किया पीपल को ग्लोबली कि यूज़ करे word funga whenever they say flora and fauna as part of the trinity of life. जब फ्लोरा एंड फौना यूज़ करो तो एक साथ में और वर्ड यूज़ करो आप फंगा, फंजाई के लिए। ओके, क्यों अभी देखेंगे। फंगा और फंजाई क्या है? ये रेफर करता है लेवल ऑफ बायोडाइवर्सिटी जो भी फंजाई की है किसी भी गिवन प्लेस में। ओके, ये वेरी करता है सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म से मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स तक। डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो tropical, temperate to Arctic region से पाया जाता है, both terrestrial and aquatic ecosystems में, लगभग हर जगह पे। ओके, थ्रेट्स की बात करें तो loss of habitat and host, over exploitation हो रहा है, climate change and pollution. Significance क्या है फंजाई का? क्यूलिनरी यूज है, माइकोरिजल है, carbon reservoir, decomposition, nutrient cycling, mycoremediation and medicine. ये सब आप टर्म्स एक एक बार सर्च करके देखो। Okay, then comparing flora, fauna and fungi, three Fs. Aspect देखते हैं कौन से किंगडम के अंदर आते हैं। फ्लोरा प्लांटी किंगडम्स के अंदर आते हैं, प्लांट्स जो होते हैं। एनिमेलिया किंगडम्स के अंदर एनिमल्स दैट मीन्स फौना आते हैं, एंड फंजाई जो होते हैं फंजा फंजाई किंगडम के आते हैं फंगा। देन एग्जाम्पल्स की बात करें तो प्लांट्स में एल्गी, फ्लावर्स, ट्रीज हो गए फ्लोरा में। ओके, फौना में इंसेक्ट्स, रेप्टाइल्स, मैमल्स हो गए। फंगा में मशरूम्स, मोल्ड्स, यीस्ट हो गए। मोबिलिटी की बात करें तो फंगा एंड फ्लोरा दोनों की मोबिलिटी इमोबाइल होते हैं जनरली, एंड जो फौना होते हैं केपेबल होते हैं मूवमेंट के लिए। रिप्रोडक्शन की बात करें तो फ्लोरा में सीड्स, स्पोर्स, वेजिटेटिव प्रोपिगेशन के जरिए हो जाता है। फौना में सेक्सुअल असेक्सुअल दोनों होता है। देन फंगा में स्पोर्स या फिर असेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। रोल क्या इकोसिस्टम में? फ्लोरा जो है ये प्राइमरी प्रोड्यूसर होते हैं, जानते ही हो आप। फौना ये कंज्यूमर है, प्रे है, प्रेडेटर है, एंड फंगा जो होते हैं ये डीकम्पोजर्स होते हैं। इसीलिए बोला है कि इनको थ्री एफ की तरह ट्रीट करो। Okay, flora, fauna and fungi. अभी तो ऐसा कोई रिकॉग्निशन नहीं बट अर्ज किया है। ओके, सो नेक्स्ट टॉपिक क्या है हमारा? Export policy of red sandalwood, very important. ये न्यूज़ में क्यों था? क्योंकि जो डीजीएफटी है, directorate general of foreign trade under the ministry of commerce and industry, उसने अमेंड किया एक्सपोर्ट पॉलिसी जो रेड सैंडर्सवुड की है, sourced from privately cultivated land. More about the news. Amendments जो हैं वो इश्यू हुई हैं under power conferred by foreign trade development and regulation act 1992 and foreign trade policy 2023। Under the foreign trade policy अगर देखा जाए तो इंपोर्ट जो है रेड सैंडर्स का वो प्रोहिबिटेड है एंड एक्सपोर्ट भी रेस्ट्रिक्टेड है। ओके, अर्लियर डीजीएफटी ने 2019 में रिवाइज की थी एक्सपोर्ट पॉलिसी एंड परमिट किया था एक्सपोर्ट जो है रेड सैंडर्स का in long form routes and routes. Okay, अगर वो एक्सक्लूसिवली ऑब्टेन्ड किया गया है प्राइवेट कल्टिवेटेड लैंड से, मींस इंक्लूडिंग पट्टा लैंड यहाँ पे। ओके, रीसेंट अमेंडमेंट अलाउ करते हैं एनुअल एक्सपोर्ट कोटा जो है आर्टिफिशियली प्रोपगेटेड रेड सैंडर्स का एंड जीरो एक्सपोर्ट कोटा है wild specimen of red sanders का। अबाउट रेड सैंडर्स बात करते हैं। कंजर्वेशन स्टेटस क्या है इसका? आईयूसीएन स्टेटस एंडेंजर्ड है। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में शेड्यूल 4 के अंडर आता है, क्योंकि यहाँ पे साइट्स के अंडर ही आ जाता है अपेंडिक्स 2 में। ओके, आप देख लो कि, अ, प्लांट स्पीसीज भी जो है शेड्यूल थ्री, अ, शेड्यूल 3 में प्रोटेक्ट की जाती हैं, होती हैं वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के, ये है या नहीं है। ओके, देन हैबिटेट की बात करें तो इंडियन एंडेमिक ट्री स्पीसी है ये, with a restricted geographical range में रहती है in eastern Ghats of India, found in distant tracts of forest in Andhra Pradesh. Characteristics, ये एक बहुत ही स्लो ग्रोइंग ट्री स्पीसीज है जो कि मेच्योरिटी अटेन करने में 25 से 40 साल लेती है। रेजिस्टेंस है, ड्रोट रेजिस्टेंट है, ऑल्सो नोन एज, और भी इसके नाम है अलमग, sandalwood, red sanders, red sanders wood, red sanders, येरा चंदनम, रक्त चंदन, लाल चंदन, रगत चंदन, रुक्तो चंदन, उंडुम। ओके, डिमांड काफ़ी ज़्यादा है एशिया में इसकी, पार्टिकुलरली चाइना में, क्योंकि इसके अंदर थेरेप्यूटिक प्रॉपर्टीज़ हैं for use in cosmetics, medicinal products and high end furniture और वुड क्राफ्ट। देन यहाँ पे रिलेटेड न्यूज़ एक है, CITES review of significant trade. Seventy seventh CITES standing committee meeting जो है वो उसने रिमूव कर दिया रेड सैंडर्स को, कहाँ से? आर एस टी से, रिव्यू ऑफ सिग्निफिकेंट ट्रेड से। ये अच्छा किया है। साइट्स आर एस टी ने एक प्रोसेस है जो इनेबल करता है, डिसिप्लिनरी एक्शन लेगा किसी भी कंट्री पे जो ऑब्लिगेशंस मीट नहीं करती। ओके, ट्रेड सस्पेंशन हो जाता है। साइट्स के बारे में बात करते हैं। अब यहाँ से आप अच्छे से पढ़ो, बहुत इंपॉर्टेंट है। फुल फॉर्म है the convention on international trade in endangered species of wild flora and fauna. ये एक इंटरनेशनल एग्रीमेंट है गवर्नमेंट्स के बीच में। जेनेसिस कैसे हुआ? ये ड्राफ्ट हुआ था as a result of resolution जो अडॉप्ट हुआ था 1963 में at a meeting of members of IUCN, the, the world conservation union. Text agree हुआ था 1973 में एंड फोर्स में आया था 1975 में। देन सेक्रेटेरिएट इसका एडमिनिस्टर करता है यूएनईपी, लोकेटेड है जिनेवा स्विट्जरलैंड में। ऑब्जेक्टिव क्या है? ये इंश्योर करता है कि इंटरनेशनल ट्रेड जो है specimens of wild animals and plants में वो थ्रेटन नहीं करता उस स्पीसीज के सर्वाइवल को। एक सौ चौरासी पार्टीज हैं इंक्लूडिंग इंडिया इसमें। मैनेजमेंट अथॉरिटी जो है साइट्स की, साइट्स एम ए इंडिया में, वो कौन है? Director of wild life preservation government of India है। देन अदर की इन्फॉर्मेशन की बात करें तो जो माइक प्रोग्राम है, monitoring of the illegal killing of elephant, ये एक इंटरनेशनल कोलैबोरेशन है जो कि मेजर करता है लेवल, ट्रेंड एंड कॉज क्या है एलिफेंट मोर्टेलिटी का। इंडिया के पास 10 साइट्स हैं जो माइक प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करती हैं। ये एक लीगली बाइंडिंग एक्ट है ट्रीटी, अ, पार्टीज पे, but does not take the place of national laws, but national laws का प्लेस नहीं लेता है। ओके, ईच पार्टी, हर एक पार्टी जो है वो अडॉप्ट करती है उसका खुद का लेजिस्लेशन, डोमेस्टिक लेजिस्लेशन इंप्लीमेंट करने के लिए इसे नेशनल लेवल पे। सभी जो एक सौ चौरासी पार्टीज़ हैं वो उनके पास राइट है अटेंड करने का, प्रपोजल रखने का एंड कंसीडर करने का एंड वोट करने का सारे के सारे डिसीजंस पे। स्पीसीज जो होती हैं वो कवर की जाती है 3 अपेंडिसेस के अंदर साइट्स में।
सो वो अपेंडिसेस आप देखते हैं, CITES appendix. So let's start. So यहाँ पे अपेंडिक्स वन के अंदर कौन आता है? यहाँ पे मोस्ट इंडेंजर्ड जो है among CITES animals and plants वो होते हैं। रेस्ट्रिक्शंस क्या इंटरनेशनल ट्रेड पे, ये प्रोहिबिटेड है यहाँ पे totally, but except in non commercial import purposes के लिए अगर आप कर रहे हो import. Okay, then appendix two, not necessarily threatened, threatened नहीं है बट ऐसा लग रहा है कि अगर इनका ट्रेड हुआ तो ऐसा हो सकता है। ओके, लुक अलाइक स्पीसीज हैं। सो ऑथराइज्ड है by granting of export permit और री एक्सपोर्ट सर्टिफिकेट। Then appendix three में कौन आता है, ये आप अच्छे से कहीं से पढ़ लेना, यहाँ पे इतना अच्छे से नहीं दिया है डिटेल में, बट ये पढ़ना बहुत ज़रूरी है तीनों। ओके, यहाँ पे इंक्लूडेड होते हैं एट अ रिक्वेस्ट अगर कोई पार्टी करती है, फिर कॉपरेशन होता है अदर कंट्रीज़ का, नीडेड टू प्रिवेंट अनसस्टेनेबल, अ, जो है यूज़ एंड इलीगल एक्सप्लॉयटेशन। ये अलाउड है only on presentation of the appropriate permits और सर्टिफिकेट्स। सो इसी के साथ ही ये लेक्चर मैं यहाँ पे एंड करता हूँ। लेट मी टेल यू कि कहाँ तक हम पहुँच चुके हैं अब अपने टास्क में। सो वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन में हमने export policy of red sandalwood जो है ये कंप्लीट कर ली है, 63 पेजेस पे आ गए हैं। Invasive alien species, red list of threatened species, protected areas in news and species in news, ये चार टॉपिक्स हैं, बहुत बड़े हैं। नेक्स्ट लेक्चर में हम ट्राई करेंगे कि ये सारा का सारा खत्म हो जाए एंड देन हम फॉरेस्ट से स्टार्ट करेंगे उसके बाद लेक्चर सेवन में। सो, इसी के साथ ये लेक्चर एंड होता है। Thanks for watching this video, like, share and subscribe in the case you liked it. Thank you.